Hello everyone, welcome back to my channel. So आज हम करेंगे tenses और मैं tenses आपको इस तरह से रूल्स बताऊंगी कि आपका कोई भी सेंटेंस गलत नहीं होगा और आपको बहुत इजीली समझ भी आ जाएंगे, स्पेशली टेंथ क्लास, because आप लोगों को आएंगे डायरेक्ट sentences जिसमें आप लोगों को ऑप्शंस आएंगे और ऑप्शंस में कई बार हमें कन्फ्यूजन हो जाती है कि सब्जेक्ट देखकर हम वर्ब कौन सा लगाएं, तो आपकी वो कन्फ्यूजन भी जो है वो दूर हो जाएगी। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे present tense से। एंड present tense में सबसे पहले हम प्रेजेंट indefinitetense के बारे में पढ़ेंगे। सो प्रेजेंट indefinitetense मैं आपको पहले बता देती हूँ कि वो क्या होते हैं। नियर कंफर्म फ्यूचर, जो होने वाली बात है और हमें कंफर्म है कि वो होगी ही। फॉर एग्जांपल कि कल हमें पता है कि मेरा एग्ज़ाम है तो मतलब है। उसके बाद आएगा हैबिचुअल एक्टिविटी, किसी ऐसी एक्टिविटी के लिए जिसकी हमें हैबिट है, अगर ऐसे sentences हैं। उसके बाद आएगा साइंटिफिक ट्रुथ, प्रोवर्ब यानी मुहावरे, यूनिवर्सल ट्रुथ या कोई भी कंफर्म्ड फ्यूचर। अगेन ये सेम ही बात है। उसके बाद हम सबसे पहले आते हैं कि इसमें अफर्मेटिव sentences कौन से होते हैं। अफर्मेटिव sentences में अगर आपके पास प्लूरल में सब्जेक्ट है यानी आई, वी, दे ऐसा कुछ यूज़ है तो उसके साथ आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे और साथ में ऑब्जेक्ट लगाएंगे। For example we play football. लेकिन अगर आपके पास सब्जेक्ट अगर आपका सिंगुलर है तो आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगाएंगे, जैसे कि राम प्लेज फुटबॉल। सो यहाँ पर कई बार कंफ्यूजन होती है कि जो प्लेज है वो प्लूरल में आएगा या फिर सिंगुलर में आएगा, तो आपको इस बात का खास ख्याल रखना है कि अगर आपको एस लगाना है तो यहाँ पर जो है सिंगुलर होगा। प्लूरल में कभी भी एस या ई एस नहीं लगता है, ठीक है। तो इसीलिए हमने यहाँ पर जब लिखा we play football तो वी हमारा प्लूरल था इसलिए हमने प्ले लिखा है, और राम सिंगुलर था तो हमने प्लेज लिखा है। तो ये हमारी एस और ई एस वाली हमारी सिंगुलर वर्ब होती है और विदाउट एस ई एस हमारी प्लूरल वर्ब होती है। नेक्स्ट हम आएंगे नेगेटिव sentences पे। इसके नेगेटिव sentences में अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो आप डज not लगाएंगे, साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। यहाँ पर आपने डज इसलिए लगाया है because again आप सिंगुलर सब्जेक्ट है तो आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस लगाने की जगह पर आप डज not लगा देंगे। और अगर आपके पास सब्जेक्ट में प्लूरल है यानी आई या फिर प्लूरल या यानी कि कुछ भी, यहाँ पे आई की जगह पर अगर वी होता, दे होता, यू होता तो आप क्या लगाते? डू लगाते। तो आप डज नहीं लगाओगे क्योंकि प्लूरल के साथ हमेशा वर्ब कौन सी आती है? प्लूरल वर्ब ही आएगी और उसके अंदर एस या ई एस नहीं लगता है। तो यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और यहाँ पर हमने जब नेगेटिव सेंटेंस लेंगे तो हम डू या डज यूज़ करेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस यूज़ नहीं करेंगे। नेक्स्ट है आपका इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। ये आपको एग्जाम्पल की अगर आपको ज़रूरत है तो मैं आपके लिए रीड कर देती हूँ। Ram does not play football. यहाँ पर राम सिंगुलर था तो हमने डज लगाया है, प्ले के साथ एस नहीं लगाएंगे because अब जो ये वाला एस ई एस था वो हमने डज में लगा दिया है। उसके बाद जब आपने we use किया तो हमने जो है do not play football लिखा। ठीक है, नेक्स्ट आपके पास आते हैं इंटेरोगेटिव sentences. इंटेरोगेटिव sentences में क्या होता है, do does आपका पहले आ जाएगा और फिर आप लगाएंगे subject plus verb plus object. तो यहाँ पर इंटेरोगेटिव sentences में अगर आपको क्वेश्चन मार्क की फॉर्म चाहिए तो आपको स्टार्टिंग में सब्जेक्ट कुछ क्वेश्चन वाला, यानी कि आपकी जो हेल्पिंग वर्ब या फिर ये do does होगा आप ये स्टार्टिंग में लगाएंगे, जिससे कि आप एक क्वेश्चन की फॉर्म में सेंटेंस को लिख सके। तो इसीलिए आपने यहाँ पर लिखा है डज ही प्ले फुटबॉल। तो पहले आपने डज लगाया है, फिर आपने सब्जेक्ट वर्ब एंड then आपका ऑब्जेक्ट। ऐसे ही यहाँ पर आप लिखेंगे do you play football. तो यहाँ पर प्ले आपका एज it is रहेगा because do या डज में आप एस और ई एस लगा चुके हैं अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। तो ये था आपका इंटेरोगेटिव सेंटेंस। इसके बाद आप आ जाइए इंटेरोगेटिव नेगेटिव sentences. अब इंटेरोगेटिव नेगेटिव sentences मतलब आपको दोनों को कंबाइन करना है। सो इंटेरोगेटिव के लिए सबसे पहले हम do does starting में लगाएंगे, then हम सब्जेक्ट लगाएंगे, सब्जेक्ट के बाद हम नॉट लगा देंगे एंड then आप यूज करेंगे वर्ब की first form and then object. So does she not eat healthy food, यहाँ पर आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे, सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में जो है आपका not use होगा जिससे कि वो नेगेटिव बन जाएगा, और डज आप स्टार्टिंग में लगा दोगे। अगर यहाँ पर किसी का नेम होता या कोई सिंगुलर होता तो आप यूज करते do. Do Sita not eat healthy food, तो अब आपका क्वेश्चन ये होता। तो ये आज हमने किया है present tense की जो है हमने आज प्रैक्टिस करी है। I hope आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट पार्ट आपको जल्द ही मिलेगा जिसके अंदर हम present tense की अगली टाइप करेंगे। एंड तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले तो सब्सक्राइब कर कर आप जो है उसको बेल आइकन को प्रेस कर देना जिससे कि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।